नमस्का दोस्तों हमारे ब्लोग में आपका स्वागत है तो दोस्तों अभी हम जा रहे हैं छैना भने के लिए जो उपरी कंडे होते हैं गोवार के बने वुद्ध के लिए तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं तो गाइस अभी हम पहुँच चुके हैं छैना भनने के लिए तो ये खरिया है करीबन दस बारा होंगी एक दो तीन चार पांच छे साथ आट नाव दस क्यारा बारा 12 खरिया है तेख भठी के लिए काफी है इतनी तो यह गाइस दस बारा खरिया है इसको भर के ले जाना है और यह तलाप के किनारे में इसको बनाया जारा है थयरकी हम इसको भरना शुरु कर रहे हैं यह भठे में इसका काफी उप्योग होता है नीचे में डालने में सहायक होता है क्योंकि यह आग भी बहुत तेज करता है जलने में सहायता करता है तो हर एक भठे में करीबं 10-12 खरीड़ ही जाता है कि अभी तो चैना ही ले जा रहे हैं इसके बाद हमें कुछ लखड़ की जुरुत पड़ेगी तब पहले चैना ही भर लेते हैं कुछ अच भी प्रवड़侃 नहीं है ते लखड़िय छो प्रवका होता है ते दूष्यों नहीं हम प्रवड़ की खड़ा में है कुछ जआ को सहाय है ज़ल यदे में रहा हैं आयिक है ज़ल को सहाय जए है तो लड पापर होता है हुआ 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 है तो गाइस छोटे भठे के लिए आप इन सत चीजों से आप ही अच्छी तरीके से पगा सकते हैं कुछ शैने कुछ लकड़ी कुछ भूचाई कठा करके अब यह च्छे खरी और बची है तो इनको बना है और यह चैना भी ज्छाल के लेवल के आगया है इसकी हाइट हो गई है तो हर एक बठे में करीबन इतना अच्छे ना लगी जाता है क्योंकि इसको नीचे भी डालना पड़ता है और हर एक पट में डालना पड़ता है तो है यह दुती बाल अपने कश्डी के सामने लाइए कि आप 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 कि अपने की अपने की यह दुती दूबता है प्रड़ता है क्वाल प्राइए व्राइए प्राइए तो अब गाड़ी फानली भरने ही वाली है अभी साम का समय है अभी से जाड़ी अगास भी साम के वाली लाड़ीघ है तो बहाड़ी है पाड़ी है झाली है झाली अभात मिलत को इस रचा में तो एषने है झाल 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 तो गाड़ी खाली हो चुकी है और अब सी साम कसम है तो अब आज इतना नहीं फिर देखते हैं कल क्या करना है तो गाइस साच का वीडियो यहीं समाते करते हैं मिलते हैं किसी नेस्ट वीडियों पर